अगर आप भी यूएसए, कनाडा, यूके, जर्मनी या किसी भी यूरोपियन देश के अंदर आप अगर पहली बार ट्रैवल कर रहे हैं तो आपके माइंड में एक क्वेश्चन जरूर आएगा, क्या इमिग्रेशन ऑफिसर मुझसे क्या क्वेश्चन पूछेगा और मेरे को उसका क्या आंसर देना है। तो मैं आज आपके लिए मैं सात क्वेश्चन और उनके आंसर्स लेके आया हूँ, जिसमें से आखिरी के जो दो हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखना। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को, जिसमें से सबसे पहला जो क्वेश्चन है गाइस वो आपका आता है, एकदम स्मॉल और क्रिस्प आपको बताना है। आपका क्वेश्चन आता है what do you do, तो आपको अपना प्रोफेशन, जो भी आपका प्रोफेशन है वो आपको उनको डिफाइन करना है। तो आपको इसका आंसर क्या देना है, I am a student अगर आप स्टूडेंट हैं, I am an engineer अगर आप अपनी होम कंट्री में इंजीनियर हैं या आईटी प्रोफेशनल है या जिस भी प्रोफेशन में है वो आपको यहाँ पर बताना है। I am a businessman, तो आपको ये आंसर्स देने हैं इस क्वेश्चन के। आपका क्वेश्चन आता है are you travelling alone, तो वो आपसे इसका पर्पस ये है, आपसे पूछना चाह रहे हैं आप या अपने पार्टनर के साथ या अपने फ्रेंड के साथ या किसी के साथ आप ट्रैवल कर रहे हैं, तो आपको इस क्वेश्चन का, अगर आप अकेले ट्रैवल कर रहे हैं तो आपको सीधा इसका आंसर नो देना है, नहीं तो आपको बताना है आप किस रिलेटिव के साथ आप ट्रैवल कर रहे हैं। I am travelling with my of your relationship, with my wife, with my father, with my mother. Do you have any family here, तो वो आपसे पूछना चाहते हैं कि आपकी फैमिली का कोई बंदा यहाँ पर रहता है या नहीं रहता, रिलेटिव आपका यहाँ रहता है जिसको आप जानते हैं, आपका फ्रेंड है, तो इस क्वेश्चन का आपको आंसर देना है नो I don't, आपका यहाँ पे कोई नहीं रहता। और अगर आपका रहता है तो आपको उनको बताना है, आपका कोई रहता है तो आपको बोलना है if yes, yes my uncle stayed here, I have my uncle, I have my sister, then you have to explain the phone number और their address as well. तो आपको अपना फ़ोन नंबर और एड्रेस दोनों उनको एक्सप्लेन करना है। आपका क्वेश्चन आता है have you ever been here, पहले से एक बार गए हुए हैं तो आपको येस बोलना है, तो उसका आंसर आपका होगा लास्ट ईयर, अगर आपने लास्ट ईयर ट्रैवल किया है या अगर उससे पहले भी आपको ट्रैवल किया येस, और वो आप डेट बता सकते हैं। अगर आपने ट्रैवल नहीं किया, it's my first time, no it's my first time, ये आपके दो कॉमन आंसर्स हो सकते हैं इस क्वेश्चन के। क्वेश्चन आता है वेयर will you stay, तो आपको उनको बताना है आप कहाँ पर स्टे करोगे अपने पूरे के पूरे ट्रैवल में। होटल के अंदर स्टे कर रहे हैं तो आपका आंसर होगा I stayed at dash hotel, आपका होटल का नेम, और I am stayed at my friend's place, I am stayed at my relative, any of the relative place, और आपको वो एड्रेस पता होना चाहिए और उस एड्रेस के लिए आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। एक बोनस जो टिप है वो आया था आपका कॉन्फिडेंस, तो आपको वहाँ पर अपना कॉन्फिडेंस लूज नहीं करना। आपको हर क्वेश्चन का जो आंसर है वो शॉर्ट और एकदम क्रिस्प देना है। जितना स्मॉल होगा ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस का आंसर वो आपको बहुत इजीली एंटरटेन करेंगे, आपसे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे। लेकिन घबराए या आप नर्वस हुए उनके सामने तो चांसेस हैं वो आपसे और ज़्यादा क्वेश्चंस करें। अगर आप यूके आने का सोच रहे हैं तो मैं अपनी वीडियो लिंक कर दूंगा, तो आप पूरे का पूरा यूके का प्रोसेस देख सकते हैं कि आप स्टार्टिंग में आपको क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए और क्या आपका ऑनलाइन एप्लीकेशन का प्रोसेस है, तो ये दोनों वीडियो आप देख सकते हैं।
और अब वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Bye bye, take care.